Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 17। After allowing a discount of 20% on the marked price of a lamp, तो एक लैंप के मार्क्ड प्राइस पर 20% का डिस्काउंट देने के बाद, ठीक है, एक लैंप के मार्क्ड प्राइस पर 20% का डिस्काउंट देने के बाद और ट्रेडर लूजेस 10%, एक ट्रेडर को क्या होता है, Loss होता है 10%। तो कह रहा है कि by what percentage is the marked price above the cost price. तो बताइए कि कितने परसेंट से जो मार्क्ड प्राइस है वो ऊपर है कॉस्ट प्राइस के, ठीक है। तो मतलब कि यहाँ पर एक्चुअली जो कह रहा है उसको हम यहाँ पर डिपिक्ट कर देते हैं। तो आपका है यहाँ पर पहले पहले कॉस्ट प्राइस, उसके बाद आता है मार्क्ड प्राइस, उसके बाद आता है सेलिंग प्राइस, राइट। तो सीपी यहाँ पर अब कह रहा है, यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, पहले कह रहा है कि 20% का डिस्काउंट दिया जाता है किस पे, मार्क्ड प्राइस पे। तो यहाँ पे मार्क्ड प्राइस ये है आपका और इस पर 20% डिस्काउंट ये है, मतलब कि मार्क्ड प्राइस पर 20% डिस्काउंट दे रहा है, मतलब कि यहाँ पर ये चीज़ 20% मार्क्ड प्राइस में से घटा करके ये एसपी बेच रहा है, सेलिंग प्राइस निकल रहा है, मतलब कि यहाँ पर है 20% और ये डिस्काउंट है, मतलब ये नीचे की एरो बता रही है कि मतलब घट रहा है, ठीक है, माइनस किया जा रहा है। अब यहाँ पर ट्रेडर क्या हो रहा है, ट्रेडर को Loss हो रहा है, losses loses twenty percent, sorry ten percent. तो जब Loss परसेंट की बात आती है तो हमेशा सीपी और एसपी में देखते हैं, Loss परसेंट या गेन परसेंट, ठीक है। जैसा मैं सारे क्वेश्चन बताते आया हूँ वन से लेकर के सिक्सटीन तक, कि जब भी मेरा क्वेश्चन ऐसा आया है कि Loss परसेंट और गेन परसेंट और जब भी रहेगा वो सीपी और एसपी में ही हम कैलकुलेट करते हैं। इसका मतलब कि सीपी और एसपी में एक रिलेशन दे दिया है कि सीपी और एसपी में Loss हो रहा है, मतलब Loss परसेंट यहाँ दे दिया है, loss percent equal to ten percent, equal to ten percent ये दिया हुआ है बस। तो पूछा है कि by what percentage is the marked price, तो पूछा है कि जो मार्क्ड प्राइस है वो कितना परसेंट से, मतलब ये वाला मार्क्ड प्राइस जो है कितना परसेंट से अधिक है सीपी से, ठीक है। तो अब समझिएगा हम कैसे करेंगे इसको। तो जब पूछा है कि मार्क्ड प्राइस कितना अधिक है कॉस्ट प्राइस से, तो पहले कर, क्या करना होगा कि मार्क्ड प्राइस निकालना पड़ेगा और कॉस्ट प्राइस भी निकालना पड़ेगा, और तब देखना पड़ेगा कि कितना परसेंट वो अधिक है, ठीक है, मार्क्ड प्राइस। तो अब करेंगे क्या, पहले हमें सीपी मान लेना चाहिए एक्स, ठीक है, सॉल्यूशन। पहले हम सीपी को मान लेंगे कि एक्स है, let the CP of the lamp be x rupees, ठीक है। हमने मान लिया कि सीपी जो लैम्प का है वो एक्स रुपीज़ है, तो हमें क्या पता है, देखिए जब हमने मान लिया ये एक्स रुपीज़ है तो एसपी निकल जाएगा क्योंकि Loss परसेंट दिया हुआ है, सीपी और Loss परसेंट दिया रहता है तो एसपी हम निकाल लेते हैं। फॉर्मूला क्या लगेगा, हमारा फॉर्मूला ये होता है कि एसपी बराबर होता है CP multiplied by hundred minus loss percent upon hundred, formula यही होता है, राइट। यहाँ पर हम यूज कर लेंगे तो एसपी बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, सो यहाँ निकल जाएगा SP is equal to CP multiplied by hundred minus loss percent upon hundred. CP कितना यहाँ पर है, सीपी है आपका एक्स, और हंड्रेड माइनस Loss परसेंट मतलब कि hundred minus ten upon hundred. तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो मिलेगा, यहाँ पर सॉल्व करते हैं इसके आगे थोड़ा सा स्पेस बचा रहेगा, तो यहाँ हो जाएगा ninety x upon hundred, zero zero cancel हो गया यहाँ पे, मतलब मिल जाएगा नाइन एक्स अपान टेन। तो ये हमारा मिल गया एसपी। अभी हमें निकालना, देखिए हमें एक्चुअली क्या निकालना है, मार्क्ड प्राइस और कॉस्ट प्राइस। तो अब कॉस्ट प्राइस तो हमने एक्स माने लिया था, अब हमें मार्क्ड प्राइस बस निकालना है। तो मार्क्ड प्राइस निकालने के लिए क्या करेंगे, हमें जरूरत पड़ती है एसपी की और डिस्काउंट परसेंट की। तो एसपी भी पता है यहाँ पर और डिस्काउंट परसेंट भी पता है, तब एमपी निकल जाएगा यहाँ से। तो नाउ लिख लेंगे MP is equal to marked price is equal to, देखिए एमपी बराबर होता है सेलिंग प्राइस यदि पता हो तो फॉर्मूला ऐसे बनता है, selling price multiplied by hundred upon hundred minus discount percent, discount percent, ये फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पे पुट करेंगे एसपी कितना है नाइन एक्स अपान टेन, देखिए यहाँ पर यही आया है नाइन एक्स अपान टेन आपका क्या है एसपी है यहाँ पर, तो ये हो जाएगा nine x upon ten multiplied by hundred upon hundred minus discount percent कितना है, सॉरी Loss, हाँ यहाँ पर है, देखिए ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट परसेंट दिया जा रहा है यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट, तो यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी। तो ये सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा nine x upon ten into hundred upon, ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस ट्वेंटी मतलब कितना हो जाएगा एट्टी हो जाएगा, और ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, ये जीरो जो है इस जीरो से कैंसिल हो गया, मिल जाएगा nine x upon eight, nine x upon eight. अब ध्यान दीजिएगा हमारा एमपी भी निकल चुका है और सीपी भी पता है। हमें दो चीज़ें बस यहाँ पर यूज करना है क्वेश्चन जो पूछा है उसको सॉल्व करने के लिए। पूछा है कि बाई व्हाट परसेंटेज, कितना परसेंटेज से जो एमपी है, ये जो एमपी है, थोड़ा सा कलर चेंज करते हैं, अब कितना परसेंट से जो एमपी है, ये जो है एमपी वो अधिक है सीपी से, कितना मतलब एमपी जो है एबव है सीपी से, ये फाइंड करना है ना इसमें। मतलब कि हम क्या करेंगे, मान लेंगे यहाँ पर फिर से यहाँ पर कि let MP is X percent नहीं बल्कि कुछ और मानेंगे क्योंकि यहाँ पर एक्स मान चुके थे पहले। तो let MP is Y percent above above the CP, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है मानने में। अब ये वाई परसेंट एबव मान लिया हमने सीपी से, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं इट इंप्लाइज, इसका मतलब ये हुआ कि यदि हम सीपी में ऐड करेंगे सीपी का, सीपी का वाई परसेंट निकाल कर, ठीक है, मतलब कि वाई परसेंट निकालने का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ वाई अपान हंड्रेड, मतलब कि सीपी में मल्टीप्लाई कर देंगे वाई अपान हंड्रेड से तो निकल जाएगा सीपी का वाई परसेंट, और सीपी में ऐड कर देंगे तो ये जो पूरा आएगा वो एमपी के बराबर आएगा। कहने का मतलब यही है, ठीक है। यहाँ पर मैंने, मैंने मान लिया कि वाई परसेंट सीपी से जो एमपी है वो क्या है, ज़्यादा है, अधिक है, इसलिए मैंने एरो यहाँ पे ऊपर बनाया है, ठीक है। तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, यदि आपको ये समझ में आ रहा होगा ना कि ये कैसे हो रहा है, मैं फिर से एक बार बता देता हूँ क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, कि हमने ये मान लिया था कि एमपी क्या है, यहाँ पूछा वही है कि एमपी जो है कितना परसेंट से अधिक है कॉस्ट प्राइस से, तो हमने मान लिया कि मान लीजिए कि MP is Y percent above the cost price. जब एबव होगा कॉस्ट प्राइस से वाई परसेंट, तो हम ऐसा लिख सकते हैं, मतलब कि सीपी में यदि हम जोड़ेंगे सीपी का वाई परसेंट, मतलब कि सीपी में बढ़ाएंगे सीपी का वाई परसेंट, तो एमपी के बराबर आएगा। ऐसा ऐसा दिया है इसलिए ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो यही कॉन्सेप्ट है, इसको समझिएगा, यदि इसमें गलती की तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो समझिएगा यहाँ पर कैसे करेंगे। अब सीपी हमें पता है, सीपी कितना है, सीपी हमने माना था यहाँ पर एक्स, एक्स रुपीज, यहाँ लिख देंगे एक्स प्लस सीपी यहाँ पर है x into Y percent Y upon hundred, तो लिखेंगे ही वैसे ही, इक्वल टू एमपी कितना है, एमपी आपका देखिए मार्केट प्राइस यहाँ पर है नाइन एक्स अपान एट, यहाँ लिख देंगे नाइन एक्स अपान एट। हमें निकालना है वाई, बस फोकस करिए कि वाई कैसे हम निकाल लें। तो इट इंप्लाइज, पहले एक्स को हम लेकर इधर माइनस करें पहले लेफ्ट साइड में, तो यहाँ इट इंप्लाइज हो जाएगा x into Y upon hundred equal to, इसको तो हम वैसे रहने देंगे, एक्स को ले जाकर माइनस करते हैं तो मिलेगा हमें nine x upon eight minus x, x upon one करना पड़ेगा और इसका एलसीएम हो जाएगा एट, एट वन जा एट तो नाइन एक्स ही रहेगा, माइनस वन एट जा एट तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस एट एक्स, तो यहाँ मिल जाएगा एक्स अपान एट। क्लियर? तो मतलब कि हमें आ गया x into Y upon hundred equal to x upon eight. तो इट इंप्लाइज यहाँ मिल गया हमें वाई मतलब कि x multiplied by y upon hundred equal to मिल गया हमें एक्स अपान एट। हमें निकालना है वाई, बस फोकस करिए कि वाई हमें निकालना है। तो इस वाई में जो मल्टीप्लाइड है यहाँ पर ये एक्स अपान हंड्रेड, इससे हमें डिवाइड करना पड़ेगा आगे, है कि नहीं, वाई निकालना है तो। तो वाई इक्वल टू हो जाएगा, क्योंकि वाई निकालना यहाँ पर है कि वाई परसेंट एवं माना था हमने, तो वाई बराबर हो जाएगा, यहाँ डिवाइड कर दीजिए, मतलब कि हम क्या करेंगे एक्स अपान एट में मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड अपान एक्स से, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे इधर और एक्स से डिवाइड करेंगे अपान एक्स। देखिए एक्स और एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर फोर से कैंसिल आउट करेंगे, फोर टू जा एट एंड फोर ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड होता है, मतलब ये मिल जाएगा twenty five upon two percent. ठीक है, वाई क्या है, परसेंटेज में था ना यहाँ पर, देखिए y percent above the cost price माना था हमने, तो यहाँ पर जो आपका वाई निकल गया वो आ गया साढ़े बारह परसेंट, मतलब twelve point five percent. This is your required answer. मतलब अभी आप ले सकते हैं कि hence, hence marked price is twelve point five percent, twelve point five percent above, above CP. तो ऐसे आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना पड़ेगा, ये तरीका है इसमें ऐसे मान करके। लेकिन एक और तरीका है, यदि आप सीपी को हंड्रेड माने होते तब भी कर लेते। यदि आप मान लीजिए इसको हंड्रेड माने होते तो अब बताइए, जिसको यदि आप सीपी को हंड्रेड माने होते तो Loss परसेंट, मतलब एक तो हमने सीपी को एक्स मान कर कर लिया, ये पूरा कंप्लीट सॉल्व, हम हंड्रेड मान कर भी कर सकते हैं सीपी को। तो यदि आपके पास टाइम है तो इसको भी देख लीजिए, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, नहीं तो आप यहीं पर रोक सकते हैं, समझ गए होंगे यहाँ पर कैसे हो रहा है। यदि हम हंड्रेड मानते हैं सीपी को तो Loss परसेंट टेन परसेंट है, तो हंड्रेड में से टेन माइनस करेंगे तो एसपी निकल जाएगा और एसपी आ जाएगा आपका नाइन्टी। तो एसपी निकल गया नाइन्टी। अब एमपी निकालना हो तो एमपी के लिए हम यूज करते हैं ये वाला फार्मूला, हम यहाँ पर थोड़ा सा इरेज कर देते हैं, और एमपी अब यहाँ पर निकालना है आपको तो ये कर लीजिए, एमपी बराबर हो जाएगा एसपी में मल्टीप्लाई करेंगे hundred upon hundred minus discount percent से, तो यहाँ पर एसपी निकल गया हमारा नाइन्टी, नाइन्टी इंटू यहाँ हो जाएगा hundred upon hundred minus discount, मतलब कि एट्टी हो जाएगा, यहाँ पे जीरो जीरो कैंसिल हो गया ये, ओके, तो ये मिल गया, ओके, तो ये मिल गया नाइन हंड्रेड अपान एट। तो ये हंड्रेड हमने माना था सीपी और ये मिल गया आपको एमपी इतना। अब ये दोनों मिल गया ना, अब इन दोनों का यूज करके आप यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं वाई परसेंट मान करके। तो हमने जो यहाँ पे माना था वाई परसेंट वही मानेंगे, और यहाँ पर मिल गया सीपी। तो मान लिए लेट की, हम यही बात मान लेंगे दूसरे वाले में भी, जब हंड्रेड मानेंगे इसको तब भी मान लेंगे कि let MP is Y percent above the cost price. तो इसी की हेल्प से हम कर रहे हैं यहाँ पर, तो हम यही फॉर्मूला लगाएंगे, यहाँ पे ये जो फॉर्मूला है यही लगाएंगे। तो यहाँ पर सीपी कितना अब यहाँ पर आया था हंड्रेड था, तो यहाँ पे यूज करेंगे हम hundred, hundred plus Hundred into Y percent is equal to M P. M P कितना आया था, नाइन हंड्रेड अपन एट, ठीक है। अब यहाँ पे यूज़ करते हैं तो हमारा हो जाएगा क्या, हंड्रेड को ले जाएगा माइनस करेंगे पहले, तो यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड, अच्छा ये हंड्रेड हंड्रेड कैसे हो जाएगा और ये तो डायरेक्टली आ जाएगा hundred plus Y equal to हो जाएगा यहाँ पे नाइन हंड्रेड अपान एट, और हंड्रेड को माइनस कर देंगे तो मिलेगा आपको Y equal to nine hundred upon eight minus minus hundred, मतलब ये आ जाएगा नाइन हंड्रेड माइनस ये एट से मल्टीप्लाई करेंगे एट हंड्रेड हो जाएगा और एट हंड्रेड अपान एट आ जाएगा, मतलब कि ये हो जाएगा hundred upon hundred upon eight आ जाएगा। और देखिए यही उतना ही आया जितना यहाँ पर था, हंड्रेड अपान एट, यहाँ कटाएंगे आप तो मिलेगा आपको ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट ही मिलेगा। तो फाइनली आंसर हमारा ऐसे भी वही आ रहा है जो यहाँ एक्स मानने पर आ रहा था, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई भी एक तरीका अपना सकते हैं। Thank you so much for watching, bye.